कुछ घटिया इंसान हमारे खिलाफ वीडियो बनाए हैं और हमारे करेक्टर के बारे में बोल रहे थे। उनको जवाब देना चाहते हैं, ठीक है, और उन्हीं के अंदाज में देना चाहते हैं। यहाँ पर कुछ लोग आए हुए हैं भाई साहब, कहाँ से आए हैं आप?
सोनभद्र।
आप कहाँ से आए हैं?
सोनभद्र।
सोनभद्र से आए हैं। आप मेरे रिश्तेदार हैं?
नहीं
नहीं।
रिश्तेदार हैं नहीं है ना?
नहीं नहीं
नहीं।
साहब से बता दीजिए पहले।
नहीं, कोई रिश्तेदार नहीं भाई, हम लोग सोनभद्र से आए हुए हैं।
नहीं नहीं नहीं।
ये चलिए, तो मेरा व्यवहारी है, ठीक है, ये मेरा व्यवहारी है, उधर ये अल्तमस जी बैठे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं, वो वीडियो मैंने अपनी बेटी का बिटिया है, हमारी भतीजी है, उसका वीडियो मैंने बनाया था, वो डांस करती है और उसको बोला उन्होंने कि ये था, तो मैंने कहा चलो अपने ब्लॉग वाले चैनल के तो थोड़ा सा दिमाग लगा जाता हूँ और वंशिका की बहन के बना के और डाल देता हूँ। मैंने ब्लॉग बनाया और कुछ लोग उसमें मेरे करेक्टर के बारे में बात कर रहे हैं, मेरा करेक्टर खराब है, ये है वो है, और मैंने ऐसे हाथ लगाया किसी को, ऐसा मेरा इंटेंशन। भैया मेरी बिटिया है वो, मैं किस करूं, प्यार करूं, मेरा इंटेंशन वहां पर क्या है, वो क्या है, मैं एक चाचा हूं उसका, ठीक है, और उसको तुम गलत वे में ले जा रहे हो। पहले खुद के करेक्टर को नहीं देख रहा हूं, मैं कह रहा हूं आप भाई साहब हैं, आपने वीडियो देखा,
जी।
जी हम देखें
कहाँ हाथ लगा हमारा, आपने देखा मैं साड़ी में लगा,
कहीं साड़ी लगे वो भी हल्की से नाखून टाइप का टच हुआ।
साड़ी में। हल्का सा हल्का सा स्पर्श खाली हुआ है साड़ी में।
क्या मैंने, क्या मेरा इंटेंशन क्या था ये बताइए वहां पर।
आपका तो ऐसा कुछ इंटेंशन था नहीं, आप बस वीडियो पर आपका फोकस था कि हम वीडियोस बना रहे हैं और आपका सीधे कैमरा में नजर था, आपका शायद हाथों पर कहीं पड़ा ही नहीं होगा।
आपने तो बताती है।
ये भाई साहब आए हुए हैं, मेरे कोई रिश्तेदार नहीं है, भी देखा वीडियो। और पहली बात तो उस कुत्ते को मैं क्या बोलूं, कुत्ता के समान, कुत्ते लायक भी नहीं है बोलने के, ठीक है ना, है ना भाई,
हमने वीडियो कल ही देखी।
बहुत है।
कुत्ते लायक भी नहीं है बोलना उसको, ठीक है। पहली बात तो उससे मैं बोलना चाहूंगा कि आज अगर उसकी बेटी है और वीडियो में अगर बेटी को एक गोद में लेके खिलाता है, ठीक है, और उसको किस करता है, प्यार करता है, तो इसका मतलब है उसके अंदर गलत हवस भरी हुई है।
हाँ जी।
शायद वो भी एक बेटी का बाप होगा, अगर है, अगर आने वाले दिनों में अगर बनता है तो, तो शायद उसने जो वीडियो में मुझे बोला है, पहली बात तो वो मेरी भाभी है, सगी भाभी है, मेरी सगी भतीजी है, तो मेरी भाभी है और मेरी भतीजी है, वो मेरी बेटी समान है। तो मैं ऐसे घटिया लोग हैं जो लोग पहली बात तो उसकी बात समझ रहे हैं, बेवकूफ बिल्कुल है, उसकी बात समझ रहे हैं कि मतलब, मतलब मैं गलत कर रहा हूं वीडियो में। भैया मैं टीचर हूं, टीचर की लाइफ नहीं होती क्या? मेरी बीबी नहीं होगी क्या? मेरे बच्चे नहीं होंगे क्या? टीचर सेक्स नहीं कर सकता है?
क्यों नहीं,
कर सकता है ना? गर्लफ्रेंड नहीं हो सकती टीचर की?
क्यों नहीं हो सकती है?
मैं आपसे पूछ रहा हूं, टीचर, टीचर आप भी हैं तो टीचर आपकी भी शादी हुई नहीं हुई है?
मैं भी टीचर हूँ, टीचर है, पढ़ाते हैं बच्चों टीचर है, सोई है।
आपके बच्चे आने वाले दिनों में होंगे।
हो जी,
होंगे।
चलिए, आप अपनी बेटी को प्यार करेंगे? लाइक, लाइक मान लीजिए आप वीडियो बनाएंगे ब्लॉग, तो आप अपनी बेटी को प्यार करेंगे, किस करेंगे?
क्यों नहीं करूंगा भाई अपने बेटे, क्यों नहीं करेंगे?
तो वहां पर आपका इंटेंशन क्या है?
हर मैं अपने बेटे को प्यार नहीं करूंगा तो कौन करेगा?
कौन करेगा? वही चीज है।
मेरे हम अब वो भी
वो बारह साल की बच्ची है, वो भी मेरी बेटी के समान है, वहाँ पर मेरा इंटेंशन है उसको वीडियोस में प्रमोट करना कि लोग उसको सपोर्ट करें, ठीक है। भैया मैंने अपनी बेटी को ऐसे पकड़ा है, ऐसे करके, है तो ऐसा करके नहीं पकड़ूँगा, ऐसे दूर से पकड़ूँगा मैं, ये ऐसे पकड़ूं, गोद में ले लूं, खिलाऊं, बस अपनी बेटी है।
ये तो अपने बेटी को मैं ऑब्वियसली मैं अपने
और उसमें मैं मतलब क्या है, मैं गलत समाज में गलत वो चीजें फैला रहा हूँ।
नहीं।
चलिए ठीक है, चलिए वो चीजें छोड़िए।
अपने भतीजे को खुद है मैं मेरी
साथ ही साथ वो हमारा भौजाई हैं।
भौजाई
अच्छा भौजाई से मजाक करते नहीं करते?
करते हैं बिल्कुल।
क्यों नहीं करते हैं?
हाँ हाँ
अब हमारी यूपी बिहार में तो चलता है भैया,
चलता ही है
यूपी में भौजाई से मजाक करते हैं तो हमारे भौजाई हैं भैया, हम उनके गाल छू नहीं तो क्या कर दी है।
भौजाई भौजाई से मज़ाक नहीं करेंगे। अरे इसी
मतलब गुरुजी हैं, टीचर है, तो हम किसी के गाल नहीं छू सकते, हमारी कोई लाइफ नहीं। तुम शादी करो, तुम बच्चे पैदा करो, और तो हम हमें कह दो कि भैया नहीं तुम गुरु हो यूट्यूब वाले, तुम शादी मत करना। बताइए ऐसा कुछ है?
नहीं।
नहीं।
हर किसी के लाइफ होती है ना।
हाँ।
होती है।
हमारी वाइफ होगी तो हम वाइफ के साथ वीडियो नहीं बनाएँगे,
बिल्कुल
क्यों नहीं?
हाँ बिल्कुल वीडियो ऐसे चपक के बनाएँगे वीडियो,
बनाएँगे।
भाई
हाँ।
हमारी वाइफ है, हाँ हम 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 वीडियो बना रहे हैं, हम परमिशन दे रहे हैं वीडियो बनाने के लिए।
वाइफ है हमारी तरीका है। तो
तो बेवजह में फर्जी के चक्कर में, लोगों के चक्कर में मत पड़िए जो फर्जी के अफवाहें फैला रहे हैं, ठीक है। तो बस यही जवाब है उनको, उनको जवाब क्या दे दें, बस एक ही जवाब देना चाहेंगे उसको कि शायद आने वाले दिनों में अगर तुम्हारी खुद की बेटी होगी और तुम्हारा, तुम अपनी बेटी को खिलाओगे, किस करोगे, तो वहां पर तुम्हारा इंटेंशन जो मेरा था, जो तुमने सोचा, वही तेरा इंटेंशन होगा। बाकी कुछ नहीं बोलना चाहूंगा। इन, इन, इनके ऐसे लोगों के मुंह में जूता मारने का काम होना चाहिए। पब्लिक को समझ में नहीं आ रहा कि पब्लिक, भैया मैंने बोला साफ साफ कि वो मेरी भाभी है, मेरा हाथ दर्द हो रहा बार बार, ठीक है, कि वो मेरी भाभी है, वो मेरी बेटी है, मैंने वीडियो में बोला भी है ना।
उसने पूरा वीडियो नहीं देखा है।
हाँ, पहले पूरा वीडियो देखो भैया, क्या किस इंटेंशन से वीडियो बना रहा है, कुछ नहीं मिलना नहीं, लोग बराबरी नहीं कर सकते, साला पीछे से खींचता खींचने काम कर रहे हैं।
बना है।
और मेरे लिए जो बोलना बोलो, लेकिन मेरे अगर फैमिली के बारे में बोलोगे ना, मुंह में जूता मारूंगा मैं।
जल्दबाजी में बड़ी अम्मा बन गया व्यू पावे के चक्कर में।
हाँ क्या बोलो भैया?
वो असल में क्या है ना, शुरुआत का थंबनेल देखा, थोड़ा सा वीडियो प्ले किया, जल्दबाजी में जो है बड़ी अम्मा बन के, न्यायमूर्ति बन के, बड़ी अम्मा बन के सोच रहा है कि व्यू पा जाए।
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ हाँ,
अब अब जो है ना उसका चूतिया कट गया कायदे से, क्योंकि जब लोग वीडियो देख रहे हैं तो आपने आगे बता दिया।
खुद अपनी वाइफ को लाता है वीडियो में, हाथ जोड़ता है, मैं YouTube छोड़ रहा हूं, मदद करो, अपने ब्लॉग वीडियो, अपने वीडियो वाइफ के साथ ब्लॉग बनाता है।
हाँ भाई, व्यू पाने के चक्कर में कुछ ऐसी चीजें पकड़ो ना। अब किसी की उनकी भतीजी है, भाभी है, तुमको पता ही नहीं, उसको पता नहीं है, थोड़ा सा वीडियो देखा, जल्दबाजी में वीडियो एडिट पिडिट करके
हाँ। हाँ
उसकी वीडियो देखने से मुझे एक चीज़ याद आ रहा है।
डाल दे दिया।
हाल ही में जब मनोज ने वीडियो बनाया था जो परसेंटेज बेस पे था, ऐड कितनी परसेंटेज शॉर्ट वीडियो के लिए अपडेट आया था, पैंतालीस प्लस पचपन फिर टेन परसेंट भी बताया था, उसमें एक सौ दस परसेंट।
हाँ हाँ हम्म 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 हाँ
जैसे कि मनोज ने क्या किया था कि एक्साइटमेंट में जल्दी से कुछ ही अधूरी न्यूज़ पढ़ी होगी, हमने कहा जो गलत है, उसके बाद अधूरी न्यूज़ ही पढ़ के वो पूरी अपनी मतलब निकाल दिया कि नहीं इतनी हो गई।
हाँ हाँ हाँ, चलिए चलिए ठीक है। तो मतलब पूरी तरीके से पहले पता नहीं होता है ना, और बे- बेकार में बेवजह किसी को बोलते हैं।
हाँ।
जल्दी कंक्लूजन कर।
मैं चा, मैं अगर चाहूं तो मेरे खिलाफ मेरे ए, क्या नाम है क्या कहते मानहानि का मैं शायद क्या कर सकता हूँ?
मानहानि।
केस कर केस
बिल्कुल।
क्योंकि तुम मेरे फैमिली में मैं भाई मेरी वो भाभी है भैया मैं वीडियो बना रहा हूँ बिना परमिशन के कौन वीडियो बनाएगा भाई?
आरोप लगा रहा सीधे सीधे।
आरोप सीधा सीधा आरोप लगा रहा है वो। तो क्या कर सकते हैं बताइए?
गलत गलत इंटेंशन। सीधा मानहानि होगी तुरंत तुरंत उसके बाद नोटिस जाएगी।
तुरंत होगी ना? तुरंत नोटिस जाएगी ना?
बिल्कुल जाएगी। क्योंकि हम हमको जो है गलत तरीके से बताया जा रहा है कि हमने उस जगह गलत इंटेंशन दिखाया है वंशिका की माँ के साथ।
हाँ। तो हम हाँ मनसेका की माँ के साथ।
अबे तुम कौन होते हो जब बताया गया उसकी भाभी है और तुम वंशिका की माँ बता रहे हो।
हाँ। मैं वीडियो में बोल रहा हूँ मेरी भाभी है वो सिम फिर भी।
हाँ।
तो ऐसे लोगों को बात ये है ना ऐसे ही जवाब दो जिससे हाँ जो सही लगे ठीक है।
जो समझे जो बातें समझे वही जवाब।
हाँ जो समझे लगे वही है। फर्जी के अफवाहों के चक्कर में मत पड़ना यार ठीक है ना। और हर एक गुरु की लाइफ होती है ठीक है। मतलब नहीं कि गुरु है तो वो कभी प्यार नहीं करेगा उसकी वाइफ नहीं होगी और वो कभी सेक्स नहीं कर सकता है मतलब क्या है तुम्हारा? <laughs> है?